हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel Jeev Vigyan academy. Last video में हमने देखा था कि अमाइनो एसिड्स क्या होते हैं, इनकी स्ट्रक्चर देखी थी, इनके फंक्शन देखे थे और अमाइनो एसिड्स की स्ट्रक्चर पर पीएच का क्या इफेक्ट होता था ये देखी ये देखा था। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आर ग्रुप के बेसिस पर अमाइनो एसिड्स कितने टाइप्स के होते हैं और रिक्वायरमेंट्स के बेसिस पर इन्हें कितने ग्रुप में डिवाइड किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि जो अमाइनो एसिड्स हैं इसमें एक कार्बन एटम रहता है, इसे हम अल्फा कार्बन कहते हैं, ठीक है। इससे एक कार्बोक्सिल ग्रुप अटैच रहता है, एक अमाइनो ग्रुप अटैच रहता है, एक हाइड्रोजन एटम रहता है और नीचे आर ग्रुप रहता है। ये जो आर ग्रुप रहता है ये वेरी करता है। इस आर ग्रुप के कारण ही जो अमाइनो एसिड्स हैं वो कई टाइप्स के होते हैं, ठीक है। लेकिन प्रोटीन की सिंथेसिस में ओनली ट्वेंटी टाइप्स के अमाइनो एसिड्स ही पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। इन अमाइनो एसिड्स को हम कहते हैं standard amino acids. R group के बेसिस पर अमाइनो एसिड्स को सेवन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है न्यूट्रल Amino acid, सेकेंड है acidic amino acid, basic amino acid, sulphur containing amino acid, alcoholic amino acid, aromatic amino acid and heterocyclic amino acid. इन सभी अमाइनो एसिड्स के बारे में हम एक एक करके जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे न्यूट्रल अमाइनो एसिड्स की, ठीक है। इन्हें हम न्यूट्रल अमाइनो एसिड्स क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें कोई चार्ज नहीं होता। जैसे यदि हम फिजियोलॉजिकल पीएच की बात करें जो होता है सेवन पॉइंट फोर, इस पीएच पर क्या रहता है, जो एसिडिक ग्रुप रहता है वो नेगेटिवली चार्ज रहेगा, जो बेसिक ग्रुप है वो पॉजिटिवली चार्ज रहेगा। तो और जो आर ग्रुप है उसमें यदि कोई चार्ज नहीं है तो इनमें नेट चार्ज क्या होगा, जीरो, मतलब न्यूट्रल हो जाएगा ना, एक दूसरे को काट देंगे तो उसमें नेट चार्ज जीरो हो जाएगा। तो ऐसे अमाइनो एसिड्स जिनमें फिजियोलॉजिकल पीएच पर मतलब सेवन पीएच पर नेट चार्ज जीरो होता है उन्हें हम कहते हैं न्यूट्रल अमाइनो एसिड्स, ठीक है। ग्लाइसिन एक सबसे सिंपलेस्ट Amino acid है और एक न्यूट्रल Amino acid का एग्जाम्पल है। ग्लाइसिन में क्या होता है, जो आर ग्रुप है उसकी जगह पे एक हाइड्रोजन एटम पाया जाता है, सिंगल हाइड्रोजन एटम, ठीक है। तो उसमें नेट चार्ज जीरो होगा, इसलिए ये एक न्यूट्रल Amino acid की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। ऐसे ही इस न्यूट्रल अमाइनो एसिड्स का सेकेंड एग्जाम्पल है एलेनिन। यदि हम एलेनिन की स्ट्रक्चर देखें तो उसमें आर ग्रुप की जगह मिथाइल ग्रुप होता है एक, ठीक है। अब ये मिथाइल ग्रुप में भी कोई चार्ज नहीं होता तो इसमें भी नेट चार्ज जीरो होगा, ठीक है। अब थर्ड एग्जाम्पल है वैलिन, फोर्थ है ल्यूसीन और फिफ्थ है आइसोल्यूसिन। ये सभी हाइड्रोकार्बन है और इनमें नेट और इनमें कोई भी चार्ज नहीं होता है, मतलब इनमें कोई भी फंक्शनल ग्रुप नहीं होते हैं। अच्छा, एक कॉन्सेप्ट और आता है कायरैलिटी।
ठीक है, यदि कार्बन एटम अलग अलग चारों ओर से अलग अलग ग्रुप से अटैच है तो इसे हम कहेंगे कायरल कार्बन। जैसे एलिनिन में ये जो कार्बन है ये चारों तरफ इस साइड अमीनो ग्रुप है, इस साइड हाइड्रोजन है, यहाँ कार्बोक्सिल एसिडिक ग्रुप है और यहाँ मेथिल ग्रुप है। तो ये चार, ये जो सेंटर कार्बन है ये चारों ओर से अलग अलग ग्रुप से अटैच है, तो ये जो है, ये जो कार्बन है इसे हम कहेंगे कायरल कार्बन। जबकि यदि हम ग्लाइसिन को देखें तो उसमें दोनों साइड हाइड्रोजन है, तो ये एक, एक कायरल Amino acid है। ठीक है, तो ये एक एग्जाम्पल है एक कायरल Amino acid का। बाकी जितने भी अमाइनो एसिड्स हैं वो कायरल होते हैं। इस कायरलिटी के कारण जब इन Amino acid के सॉल्यूशन में हम लाइट डालते हैं ना, तो ये उस लाइट को मोनोक्रोमेटिक लाइट डालते हैं, या तो वो राइट साइड रोटेट करते हैं या तो वो लेफ्ट साइड रोटेट करते हैं। ठीक है, तो ये जो ग्लाइसिन तो किसी भी साइड रोटेट नहीं कर पाएगा क्योंकि ये एक कायरल, लेकिन जो एलेनिन है और जितने भी Amino acid जो कि कायरल हैं वो लाइट को लेफ्ट साइड रोटेट कर देते हैं, इसलिए हम इन्हें कहते हैं लीवो रोटेटरी। ठीक है, ये याद रखिएगा, जितने भी अमाइनो एसिड्स होते हैं ग्लाइसिन को छोड़ के वो सारे लीवो रोटेटरी, लीवो रोटेटरी होते हैं क्योंकि ये लाइट को लेफ्ट साइड में रोटेट कर देते हैं। इसके साथ ही Amino acid का क्लासिफिकेशन इस अमाइनो ग्रुप की पोजीशन के बेस पर भी किया जाता है। यदि ये अमाइनो ग्रुप लेफ्ट साइड है तो इसे हम कहेंगे एल Amino acid, और यदि ये मान लो ये अमाइनो ग्रुप राइट साइड में होता तो इसे हम कहते आर Amino acid. ठीक है, आर Amino acid. लेकिन हमारी प्रोटीन में जितने भी अमाइनो एसिड्स पाए जाते हैं वो सारे एल Amino acid रहते हैं। इनमें लेफ्ट साइड अमाइनो ग्रुप होता है और राइट साइड कार्बोक्सिलिक ग्रुप रहता है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे एसिडिक Amino acid के बारे में। जो एसिडिक Amino acid हैं इनमें एक एक्स्ट्रा कार्बोक्सिलिक ग्रुप प्रेजेंट रहता है। ठीक है, इसका एग्जांपल है aspartic acid and glutamic acid. For example ये एस्पार्टिक एसिड की स्ट्रक्चर है। ठीक है, ये हमारा अल्फा कार्बन, इससे दो ग्रुप अटैच है, ये हर Amino acid में सेम रहेंगे। ठीक है, ये हाइड्रोजन ग्रुप है। ये है हमारा extra acidic group C H two C O minus. ठीक है, अब इस एक्स्ट्रा एसिडिक ग्रुप के कारण इसमें जो नेट चार्ज है वो माइनस वन है, क्योंकि ये माइनस ये प्लस ये तो आपस में कट गए, ये बचा एक एक्स्ट्रा नेगेटिव चार्ज। ठीक है ना, तो जितने भी एसिडिक Amino acid रहते हैं ना उस उन सभी में फिजियोलॉजिकल पीएच मतलब पीएच सेवन पर जो नेट चार्ज है वो वन होता है, इसलिए हम इन्हें कहते हैं एसिडिक Amino acid. ठीक है, यदि हम इस कार्बोक्सिलिक एसिड, जो ये हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसका यदि हम ओ सब्सटीट्यूट कर दें अमाइनो ग्रुप से, ठीक है, मतलब ये है हमारा सी एच टू, ये है यहाँ पे हमारा C double bond O single bond O H है, ठीक है, ये हमारा कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। यदि इस ओ एच की जगह एन एच टू आ जाए तो क्या हो जाएगा, C H two C O N H two, ठीक है, तो इसे हम कहते हैं एमाइड ग्रुप। तो एस्पार्टिक एसिड एस्पेरेजिन में कन्वर्ट हो जाएगा। और ऐसे ही जो ग्लूटामेट का जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होगा एक्स्ट्रा, वहां भी सी ओ एन एच टू आ जाएगा सी ओ एच की जगह, तो बन, ग्लूटामिक एसिड से बन जाएगा ग्लूटामिन। तो ये एक अदर कैटेगरी Amino acid की जिन्हें हम कहते हैं amide group containing amino acid, ठीक है। नेक्स्ट कैटेगरी की हम बात करेंगे बेसिक Amino acid की। जो बेसिक अमाइनो एसिड्स हैं इसमें एक एक्स्ट्रा अमाइनो ग्रुप रहता है, ठीक है। इसके एग्जाम्पल हैं आर्जिनिन, हिस्टिडीन एंड लाइसिन, ठीक है। यदि हम एक एग्जाम्पल लें, यदि हम लाइसिन की स्ट्रक्चर देखें तो ये जो स्ट्रक्चर ऊपर की तो सेम होगी, कार्बोक्सिल ग्रुप, अमाइनो ग्रुप और हाइड्रोजन। आर ग्रुप की जगह यहाँ पे ये कार्बन चेन है और ये एक्स्ट्रा अमाइनो ग्रुप है, ठीक है। ये बेसिक नेचर का होता है। यदि हम फिजियोलॉजिकल पीएच सेवन की बात करें तो चूंकि जो अमाइनो ग्रुप है वो बेसिक नेचर का है तो वो एक हाइड्रोजन आयन एक्सेप्ट कर लेगा, जिससे ये एन एच थ्री प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस पे नेट चार्ज क्या आ जाएगा, प्लस वन, ठीक है। जो हमारा डीएनए है वो नेगेटिवली चार्ज होता है, ठीक है। और इसके चारों तरफ एक प्रोटीन रैप रहती है जिसे हम कहते हैं हिस्टोन प्रोटीन। जो हिस्टोन प्रोटीन है ना वो बेसिक नेचर की होती है, मतलब इनमें आर्जिनिन और लाइसिन जो बेसिक अमाइनो एसिड्स है वो पाए जाते हैं, इसलिए ये नेगेटिवली चार्ज डीएनए के चारों ओर रैप रहेंगी, क्योंकि इनमें पॉजिटिव चार्ज होता है, तो इन दोनों के बीच आयनिक इंटरेक्शन हो जाता है, जो कि जिससे ये प्रोटीन्स डीएनए को स्टेबलाइज कर लेती हैं। ये बहुत बार पूछा जाता है कि हिस्टोन कैसी प्रोटीन है, तो ये याद रखिएगा कि ये बेसिक प्रोटीन है और आर्जिनिन और लाइसिन Amino acid से मिलके बनी होती है। नेक्स्ट कैटेगरी में आते हैं सल्फर कंटेनिंग Amino acid. इन अमाइनो एसिड्स के आर ग्रुप में सल्फर प्रेजेंट रहता है, ठीक है। इसके एग्जांपल है सिस्टीन एंड मिथ्योनिन। यहाँ हमने सिस्टीन Amino acid की स्ट्रक्चर बनाई है, देखिए ये है इसका आर ग्रुप जो कि ब्राउन कलर से लिखा है, ठीक है। इसमें ये सल्फर ग्रुप है, इसलिए हम इन्हें कहते हैं सल्फर कंटेनिंग Amino acid. Next हम देखेंगे अल्कोहलिक Amino acid. नाम से ही पता चल रहा है कि इनमें अल्कोहल ओ एच ग्रुप प्रेजेंट रहता है इनके आर ग्रुप में, ठीक है। इसके एग्जाम्पल है सेरीन एंड थ्रियोनिन। ये देखिए, ये हमने सेरीन की स्ट्रक्चर बनाई है, इसके जो आर ग्रुप है इसमें C H two O H present है, ये जो ओ एच है वो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, ठीक है, इसलिए हम इन्हें कहते हैं alcoholic amino acids. Next category में आते हैं aromatic amino acids. Aromatic amino acids में क्या होती है, एरोमेटिक रिंग रहती है, ये, ये एक एरोमेटिक रिंग है, बेंजीन रिंग, ठीक है। इसके एग्जाम्पल है phenyl alanine, tyrosine and tryptophan.
ये जो हमने स्ट्रक्चर बनाई है ये टायरोसिन की है, ठीक है। जो टायरोसिन है वो टायरोसिन किसका एग्जाम्पल है? टायरोसिन एरोमेटिक Amino acid का एग्जाम्पल है। ये है एरोमेटिक रिंग, ठीक है। ये सी एच टू ग्रुप है, ये हमारी एरोमेटिक रिंग है। और अच्छा, जो टायरोसिन है इसमें भी ओ एच ग्रुप पाया जाता है, तो ये दो कैटेगरी में आता है। ये अल्कोहलिक Amino acid भी है और एरोमेट, इसमें एरोमेटिक रिंग भी पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट कैटेगरी में आते हैं हेटेरोसाइक्लिक Amino acid. जो हेटेरोसाइक्लिक Amino acid है इनमें जो आर ग्रुप है उसमें एक हेटेरोसाइक्लिक रिंग पाई जाती है। हेटेरोसाइक्लिक रिंग क्या होती है? मान लो ये एक रिंग है, ठीक है, यहाँ एक कार्बन है, यहाँ एक कार्बन है, लेकिन यदि यहाँ एक नाइट्रोजन आ गया या फिर कोई दूसरा एटम आ गया कार्बन के अलावा, तो इसे हम कहेंगे हेटेरोसाइक्लिक रिंग, ठीक है। अब हेटेरोसाइक्लिक Amino एसिड्स के दो एग्जाम्पल हैं, प्रोलीन एंड हिस्टिडीन। जो हिस्टिडीन है ये एक बेसिक Amino acid है, ठीक है, और इसमें हेटेरोसाइक्लिक रिंग भी पाई जाती है, ठीक है। और ये जो प्रोलीन है इसको हम इमीनो एसिड कहते हैं। ये Amino acid नहीं है, ये इमीनो एसिड है, क्योंकि इसमें एन एच ग्रुप होता है। बाकी अमाइनो एसिड्स में एन एच टू ग्रुप रहता है, आपने देखा ना, एक सी ओ एच एक एन एच टू, लेकिन इसमें एन एच ग्रुप होता है, इसलिए हम इसे कहते हैं इमीनो एसिड। अभी हम इसकी स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। देखिए ये हमारा प्रोलीन है, ये कार्बन है, इससे एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप अटैच है, एक हाइड्रोजन एटम अटैच है, ठीक है। अब इसकी जो साइड चेन में जो आर ग्रुप रहता है इसमें ये, ये है सी एच टू, ठीक है, ये हाइड्रोकार्बन की रहती है, एक सी एच टू ये है। अब एक ये जो सी एच टू है ये इस नाइट्रोजन से ही अटैच रहता है, जिसके कारण अब नाइट्रोजन की वैलेंसी तीन होती है, तो एक बॉन्ड ये है, एक ये है, यहाँ एक हाइड्रोजन आता है। बाकी अमाइनो एसिड्स में आपने देखा होगा यहाँ एन एच टू रहता है, लेकिन यहाँ पे एन एच है, इसलिए हम इसे कहते हैं इमीनो एसिड, ठीक है। ये एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है, इसलिए इसे याद रखिएगा। ये रिजिड Amino acid है, रिजिड। देखो जो प्लांट्स हैं ना वो सभी टाइप के Amino acid को सिंथेसाइज कर सकते हैं, क्योंकि वो प्लांट्स हैं, वो तो अपना खाना भी खुद बना सकते हैं फोटोसिंथेसिस के थ्रू। लेकिन जो एनिमल्स हैं, जो हम हैं, वो सभी टाइप के अमाइनो एसिड्स को सिंथेसाइज नहीं कर सकते। हम कुछ ही टाइप के Amino acid को सिंथेसाइज कर सकते हैं, कुछ की हमें नीड होती है जिन्हें हम डाइट के थ्रू लेते हैं, ठीक है। तो इसी बेसिस पर जो अमाइनो एसिड्स हैं उनको हमने थ्री कैटेगरी में डिवाइड किया है, essential amino acids, non essential amino acids and semi essential amino acids. जो एसेंशियल Amino एसिड्स हैं उन्हें हमें डाइट के थ्रू लेना पड़ता है, क्योंकि हम इन्हें अपनी बॉडी में सिंथेसाइज नहीं कर सकते, ठीक है। जबकि जो नॉन एसेंशियल Amino एसिड्स हैं इन्हें हमें नीड नहीं, क्योंकि हम इन्हें सिंथेसाइज कर सकते हैं अपनी बॉडी में, ठीक है, by the process of transamination, ठीक है।
लेकिन जो सेमी एसेंशियल अमाइनो एसिड्स हैं वो उन्हें हम सिंथेसाइज कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। जैसे जो थ्रियोनिन है, ठीक है, ये एक सेमी एसेंशियल अमाइनो एसिड्स है। जो ह्यूमंस हैं, मतलब जो एडल्ट हैं, जो बड़े हो गए हैं, वो इसे सिंथेसाइज नहीं कर सकते, ठीक है, उसे से उसे इन्हें लेना पड़ता है। जबकि जो बच्चे हैं वो आर्जिनिन एंड हिस्टिडीन को सिंथेसाइज नहीं कर सकते, इन्हें हम सिंथेसाइज कर सकते हैं, इसलिए इन्हें सेमी एसेंशियल की कैटेगरी में रखा गया है। अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे अमाइनो एसिड्स हैं जिन्हें हम सिंथेसाइज नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल है tryptophan, phenyl alanine, lysine, methionine, leucine, isoleucine and valine, ठीक है। इन्हें हमें डाइट के थ्रू लेना पड़ता है। अब हम इसे याद कैसे रखेंगे, इसके लिए हमने एक छोटी सी ट्रिक बनाई है। ट्राई फेनाइल जो लाई ट्राई फेनाइल लाइजोल एंड मेथी, ठीक है, to make leucine, isoleucine and valine. फिर से सुनो, ट्राई फेनाइल लाइजोल एंड मेथी, मेथी की सब्जी आती है, to make leucine, isoleucine and valine. इससे आप कंफ्यूज नहीं रहोगे और आपको याद रहेगा। और बाकी इनको ये सात हैं और ये तीन हैं, इनको छोड़ के जितने भी अमाइनो एसिड्स हैं टेन, वो नॉन एसेंशियल हैं क्योंकि हम उन्हें बना सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.